Hello student, welcome back. Student, इसके पहले हम पढ़ रहे थे नॉन कॉर्डेटा के बारे में। आज से आपका जो यहाँ पर सिस्टम स्टार्ट हो रहा है, कहने का मतलब जो आपका अगला पार्ट स्टार्ट हो रहा है वो कॉर्डेटा हम पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? कॉर्डेटा। ठीक, इसके पहले हमने नॉन कॉर्डेटा पढ़ा था। कॉर्डेटा में क्या होता है, ऐसे ऑर्गेनिज्म आते हैं जिनके पास नोटोकार्ड आर प्रेजेंट, कहने का मतलब रीढ़ की हड्डी जो होती है वो पाई जाती है। और इसके पहले हमने जो पढ़ा था कॉर्डेटा, उसमें ऐसे ऑर्गेनिज्म आते थे जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती थी। ठीक है, अब यहाँ पर जो हम पढ़ेंगे कॉर्डेटा के अंतर्गत, यहाँ पर कुछ फीचर्स होते हैं। बेसिक कहने का मतलब बेसिक चीज़ें होती हैं, बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए। ठीक, बेसिक नॉलेज आपको रहेगा आप कॉर्डेटा का, तभी आप इसमें से जितने भी कहने का मतलब ऑर्गेनिज्म आते हैं वो आपको समझ में आएगी। तो बेसिक नॉलेज आप कॉर्डेटा, इसमें आपको कुछ चीज़ें दिमाग में रखना है। अगर आप वो चीज़ें दिमाग में रखेंगे तभी आपको यहाँ पर कॉर्डेटा की सारे फीचर समझ में आचे आएंगे। ठीक है, तो बेसिक फीचर आप कॉर्डेटा का सबसे पहला देखा जाए तो it is presence of notochord, it is presence of notochord. इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म के पास क्या होगा, नोटोकार्ड प्रेजेंट होती है। It is presence of notochord, ये पहला फीचर होता है। ठीक, और यहाँ पर इनका जो स्ट्रक्चर्स होता है, कहने का मतलब इसमें जो स्ट्रक्चर्स इनकी संरचनाएं जो होती हैं वो कहने का मतलब आपका होगी रॉड शेप में। कैसी होगी? रॉड लाइक में होगी। कैसी होगी? रॉड लाइक। ठीक, रॉड लाइक में इसमें ऑर्गेनिज्म जो होते हैं आपको लगभग दिखाई देते हैं। और इनका जो स्ट्रक्चर्स होता है वो मेसोडर्म से डराइव होता है। मेसोडर्म से क्या होता है, वो डराइव होता है। ठीक, उसके अंतर्गत ये जो है पाया जाता है। बात समझे? तो ये जो है आपके कुछ फीचर हैं। अगला फीचर जो होता है प्रेजेंस ऑफ पेयर्ड। यहाँ पर जो चीज़ें होंगी आपकी प्रेजेंट ऑफ पेयर्ड में क्या प्रेजेंट होगा, पेयर्ड में इनके पास फेरेंजियल, फेरेंजियल गिल्स प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होगी? गिल्स। गिल्स जिसको हम गिल स्लाइड बोल सकते हैं, यहाँ पर गिल स्लाइड। ठीक, गिल्स जिसको हम क्लोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्लोम। तो क्लोम जिसे हम गलफड़े होंगे, ये चीज़ें इसके अंतर्गत पाई जाती है। ठीक, गिल स्लाइड प्रेजेंट होती हैं। एंड फॉर स्टमक, किसके अकॉर्डिंग? स्टमक। ठीक है, स्टमक स्टोर इन चाइल्डहुड, जो चीज़ें होती हैं उसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनके जो आने वाली ऑफस्प्रिंग होगी, फिटस होगी, उनके अंदर स्टम स्टमक में क्या होती है, इन चाइल्डहुड के अंदर जो है ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती है गिल्स। ठीक, अब देखिए अगला फीचर्स यहाँ पर देखा जाए रिस्पायरेशन के लिए, यहाँ पर अगर देखा जाए अगला फीचर जो रिस्पायरेशन ये करते हैं, श्वसन जो करते हैं, क्या करते हैं, इनके पास रिस्पायरेशन के लिए जो होती है सांस लेने के लिए जो है मीडियम प्रेजेंट होंगे।
जो कि क्लोम के माध्यम से जो है ये क्या करेंगे, रेस्पायरेशन करते हैं, ठीक। और इनकी जो बॉडी प्रिपेयर्ड होती है कॉर्डेटा में, जो इनकी बॉडी इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म जो बॉडी होगी इनकी, वो कैसी होगी, डॉर्सल होगी। कैसी होगी, डॉर्सल मतलब पृष्ठीय होगी, डॉर्सल वेंट्रल गिल्स, ठीक, dorsal ventral gills and hollow shape में होगी। कैसी होगी, हॉलो शेप, ठीक, हॉलो नर्व शेप ऐसे कह सकते हैं, हॉलो नर्व कॉर्ड शेप, ठीक, हॉलो नर्व कॉर्ड शेप। तो यहाँ पर देखिए कॉर्डेटा के अंदर कुछ फीचर्स हमने बताए जो कि आपको आना चाहिए, तभी आपको कॉर्डेटा समझ में आएगा। पहला बेसिक नॉलेज आप कॉर्डेटा में हमने बताया, it is present of notochord, इनके अंदर नोटोकार्ड प्रेजेंट होगी, स्ट्रक्चर्स ऑफ रॉड लाइक होगा, मेसोडर्मिक डिराइव्ड होगी, ठीक है। और इनके पास प्रेजेंट ऑफ पेयर्ड फेरेंजियल गिल्स होगी, गिल्स मतलब क्लोम जिसको हम गलफड़े बोलते हैं, जो कि रिस्पायरेशन का काम उसी से करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर इनकी जो बॉडी डिवाइड होती है वो डॉर्सल वेंट्रल मतलब इस तरीके से पृष्ठीय और अधर तल में गिल्स जो होती है प्रेजेंट होती है, हालो मतलब खोखले शेप में होगी, ठीक है, हालो नर्व शेप में होगी। इस तरीके से क्या होता है इनमें। अब देखिए अगला हम जो देखेंगे यहाँ पर कि जो कॉर्डेटा होता है, क्या होता है, जो कॉर्डेटा होगा, कॉर्डेटा जो होते हैं इनको हम तीन भागों में डिवाइड किए हैं। कितने भागों में डिवाइड करेंगे, तीन भागों में डिवाइड करेंगे। पहला क्या है, यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा। उसके बाद दूसरा क्या होता है, सिफेलो, सिफेलोकॉर्डेटा, ठीक, सिफेलोकॉर्डेटा। एंड then क्या होगा, वर्टिब्रल, वर्टिब्रेटा ऐसे कह सकते हैं हम, वर्टिब्रेटा। तो पहला क्या है, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। तीसरा क्या है, वर्टिब्रेटा। तो इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म को कितने भागों में बांटा गया है, तीन भागों में। पहला क्या है, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। अब देखिए यूरोकॉर्डेटा से लेकर के यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा, दिस ऑर्गेनिज्म कॉल्ड कहलाते हैं यूरोकॉर्डेटा। इनको हम क्या कहते हैं, यूरोकॉर्डेटा ही कहते हैं। इनको हम क्या कहेंगे, यूरोकॉर्डेटा, ठीक। कहाँ से लेकर के, यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा के अंतर्गत आने वाले जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको हम यूरोकॉर्डेटा कहते हैं, ठीक। ये दोनों यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा। अब देखिए इसीलिए इनको कहा जाता है प्रोटोकॉर्डेटा, प्रोटोकॉर्डेटा कहा जाता है, कॉर्डेटा, प्रोटोकॉर्डेटा कहा जाता है। इन दोनों में आने वाले जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इनके पास क्या प्रेजेंट होता है, इनके पास जो प्रेजेंट होता है आने वाले ऑर्गेनिज्म को बोलेंगे ट्यूनोकोटा, ट्यूनोकोटा बोलते हैं, ठीक। यहाँ से लेकर के यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा से लेकर के आने वाले ऑर्गेनिज्म को हम बोलते हैं ट्यूनोकोटा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्यूनोकोटा। अगला अगर फीचर इसके अंतर्गत देखा जाए, इन दोनों के अंतर्गत, तो यहाँ पर that organism present in larval tail, that organism, that organism present, presence in larval, larval tail होती है। क्या होती है? लार्वल टेल नोटोकार्ड होती है, लार्वल टेल नोटोकॉर्ड, ठीक, जिसको हम डिम्भक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिम्भक। अविकसित पूंछ बोल सकते हैं, अविकसित पूंछ, ठीक, अविकसित पूंछ बोलते हैं। तो हमने क्या बताया बेटा, यहाँ पर यूरोकॉर्डेटा से लेकर के सिफेलोकॉर्डेटा तक आने वाले ऑर्गेनिज्म को यूरोकॉर्डेटा, इसलिए इनको कहा जाता है प्रोटोकॉर्डेटा, ठीक है। इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म जितने होंगे इनको हम दोनों में बोलेंगे ट्यूनोकोटा, और इसमें जितने भी ऑर्गेनिज्म आएंगे that organism present, इनके पास पाई जाती है लार्वल टेल नोटोकार्ड, मतलब डिम्भक जिसे बोलते हैं लार्वल का अविकसित पूंछ होती है इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म, ठीक। अब आते हैं हम इसमें, किसमें? कॉर्डेटा में। कॉर्डेटा अगर सिंपली देखा जाए तो कॉर्डेटा का मतलब क्या होता है, इसमें ऐसे ऑर्गेनिज्म आते हैं जिनके पास हेड, हेड टू टेल होगी। क्या होगी? हेड टू टेल, मतलब सिर से लेकर के पूंछ तक हेड टू टेल होती है नोटोकार्ड। क्या होती है? नोटोकॉर्ड, ठीक। हेड टू टेल नोटोकार्ड मतलब सिर से लेकर के पूंछ तक, ठीक है, जो कि throughout the life, through, throughout the, throughout the life, throughout the life, जो कि मतलब पूरे जीवन भर, जिंदगी भर जब तक ये ऑर्गेनिज्म रहेंगे तब तक इनके पास जो है ये नोटोकार्ड प्रेजेंट होती है, ठीक है। सिफेलोकॉर्डेटा में हेड टू टेल जो होती है नोटोकार्ड प्रेजेंट होती है सिर से लेकर के पूंछ तक, जो कि थ्रू आउट द लाइफ, पूरे जीवन भर जब तक वो ऑर्गेनिज्म रहेगा तब तक उसके पास नोटोकार्ड प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये दोनों समझ में आ गया। अब आते हैं हम वर्टिब्रेटा में। वर्टिब्रेटा मतलब क्या होता है, इसमें ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके पास नोटोकार्ड तो होगी, नोटोकार्ड तो प्रेजेंट होती है बट एडल्ट, लेकिन जब वो क्या होते हैं बेटा, एडल्ट होंगे, क्या होंगे, जब वो एडल्ट होंगे तो कन्वर्ट हो जाती है। कहने का मतलब कन्वर्ट मतलब बदल जाती है, वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाती है। किसमें बदल जाती है? वर्टिब्रल कॉलम, जिसे हम कहते हैं रीढ़ की हड्डी, क्या बोलते हैं, रीढ़ की हड्डी में क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। तो हमने क्या देखा यहाँ पर कॉर्डेटा में, आज मैं आपको जो नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ इसका कुछ फीचर्स मैंने पहले बताया। एक बार फिर मैं आपको इसको बता दे रहा हूँ कि ये बेसिक चीज़ें आपको ज़रूर पहले चीज़ें दिमाग में रख लेना है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं। और यहाँ पर हमने देखा कि कॉर्डेटा को कितने भागों में बांटा गया है। तो कॉर्डेटा देख रहे हैं तो कॉर्डेटा को हम मुख्यतः तीन भागों में बांटे हैं। कॉर्डेटा को तीन भागों में बांटा, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रल कॉलम। यहाँ पर यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा में आने वाले ऑर्गेनिज्म को यूरोकॉर्डेटा, और इसमें जितने भी ऑर्गेनिज्म आएंगे इसीलिए इनको कहा जाता है प्रोटोकॉर्डेटा। और इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म के पास ट्यूनोकोटा होता है, ट्यूनोकोटा प्रेजेंट होता है, मीन्स उसको ट्यूनोकोटा के नाम से जानते हैं। और इसमें that organism presence in larval, larval tail notochord, इनके पास लार्वल डिम्ब अविकसित पूंछ होगी जितने भी ऑर्गेनिज्म आएंगे। और इसमें क्या होगी, जितने भी ऑर्गेनिज्म आते हैं head to tail, head to tail notochord present होती है, जो कि थ्रू आउट द लाइफ पूरे जीवन भर रहेगी। और यहाँ पर वर्टिब्रल कॉलम में, यहाँ पर वर्टिब्रेटा में देखा जाए, इनके पास भी नोटोकार्ड प्रेजेंट होगी, बट जब ये एडल्ट होते हैं तो बदल जाती है किसमें, वर्टिब्रल कॉलम में, रीढ़ की हड्डी में। तो यहाँ तक आप इसको पहले समझ लीजिए, कल इसमें और करेक्टरिस्टिक फीचर मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, सुपर क्लास पढ़ाऊँगा, ठीक है। सुपर क्लास में आपको जो चीज़ें रहेंगी उसको बताऊँगा। आप इसको पहले दिमाग में इतना रख करके नोट्स को लिखें, ठीक है। Okay bye, thank you.